चीन और ताइवान का जगड़ा बहुत पुराना और कन्फ्यूजिंग है। इन फैक्ट केवल ये देश ये ताइवान को एक देश मानते हैं। लेगन ऐसा कैसे हो सकता है? जब ताइवान के पास अपने सरकार, अपनी करंसी और अपने मिलिटरी है, तो क्यों अब भी ताइवान को भारत और दुनिया के बाकी देश एक अलग देश नहीं मानते? जाने 1995 में हुई पहली सिनो जैपनीज वार के दारान चीन को हार जेलने पड़ी थी। इस हार में चीन को ताइवान को गवान पड़ा था, जिस पर उसका सत्रवी सदी में कंट्रोल रहा था। जनता में पहले से असंतोश था और इस लड़ाई के बाद मेन लैंड चीन की जनता में विद्रो छिड दिया, मुझ धिरिद्रे विद्रो आम हुगे, जिस करना आखर का राजशाई को खाड़ कर बाहर फेंक दिया गया, और 1912 में चीन रिपब्लिक ऑफ चाइना बन गया, आगे जाकर आप देखेंगे ये सारा ताइवानी खेल रिपब्लिक ऑफ चाइना क पर अब आगे बढ़ते हैं, सून याद सेन को 1912 में रिपब्लिक ऑफ चाइना का राष्टपती चुना गया, याद सेन चीन की नैशनलिस्ट पार्टी वो मिन तांग या केम्टी से आते थे, चीन अभी पूरी तरह आजाद नहीं था, चीन दो हिस्तों में वड़ चुका जिसमें एक रिपब्लिक ऑफ चाइना था और दूसरा था वो इलाका जब भी राजा के कंट्रोल में था, राजा की मौत के कारण उनका 4 साल का बेटा राजा बन गया, और उसको मिलिटरी जनरल युआन शिकाई का समर्थन हासिल था, यू कहें तो युआन शिकाई ही असल युआन शिकाई को याजसेन ने उनकी सरकार जोइन करने के लिए मना कर दिया और अंतताय चीन एक हो गया, बस एक परिशानी थी शिकाई चालाग था, उसने याजसेन को देश से निकाल दिया और खुद को चीन का राजा घोशित कर दिया, बढ़ते विरोध के कारण उसे मिलिटरी रूल कायम किया, इसी दौरान चीन की कमिनिस्ट पार्टी या सीपीसी का गठन हो रहा था, जो तेजी से लोगों के बीच में पॉपिलर होती जा रही थी, चीन में स्थिर्था लाने के लिए याजसेन ने कमिनिस्ट पार्टी को भी अपने साथ लेने का फैंसला करना चाहा, लेकिन उससे पहले ही इस बात की भनक लग चुकी थी, और उसने बदले में कमिनिस्ट पार्टी के लोगों की मरवाना शुरू कर दिया, इसके बाद कमिनिस्ट पार्टी और केमिनिस्ट पार्टी में चीन की सक्ता लेने का खूनी खेल शुरू हो गया, और CPC चीन की एस्तिती देखकर 1937 में जापान को फिर से चीन में फायदा दिखा और उन्होंने चीन पर हमला कर दिया, और काफी हिस्से पर अपना कबजा भी कर लिया, पर तभी काईशेक और कमिनिस्ट पार्टी के माओं ने मिलकर अलियन्स कर लिया, और जापान से युद्ध म उसे वापस मिल चुका था, और ताइवान भी, जी हाँ, 1895 के बाद 1945 में पूरे 50 साल बाद ताइवान अब फिर से चीन का हिस्सा था, इसके बाद भी चीन में शान्ती नहीं रही, मैंने दोस्त बने केम्टी और स्टीपीसी जादा दिन तक एक दूसरे का साथ नहीं रह प पर चार है, यानि टाइवान बन गया Republic of China और माओ का चाइना पीपल सी Republic of China, दुनिया के सामने दो विकल्प थे कि या तो वो ताइवान को चीन माने या माओ को चीन असली चीन माने, तब अमेरिका और बाकी बड़े देश के मिनिस्ट्री या सामेवादियों के कटर रिप्रेजंट करता था पर धीरे धीरे पीपल्स रिपपलिक ओफ चाइना के बढ़ते वर्चसु के कारण दुन्या ने उन्हें माननेता देनी शुरू कर दी और 1989 तक तो अमेरिका भी उन्हें माननेता दे चुका था 1970 के बाद ताइवान ने अपना United Nations में बैठने का हक भी खो दिया और अब United Nations भी ताइवान को चीन का एक हिस्सा ही मानता है अब इसमें परेशानी क्या है? परेशानी है परेशानी है परेशानी है परेशानी की वन्चान पॉलिसी जो कहती है कि दो नहीं एक ही चीन है जिसका मतलब ताइवान भी चीन का हिस्सा है जबकि अगर वैवारिक रूप से देखा जाए तो ताइवान एक सोतन तो राज्य की तरह ही उपरेट करता है चीन अपनी इस पॉलिसी को लेकर काफी अग्रिसीव है अगर कोई कमपनी ताइवान को एक अलग देश कहकर संबोधित कर दे तो चैनीज गवर्मेंट उस कमपनी को अपने हां बैन कर देती है जिसके बाद उन्हें या तो चैनीज सरकार से माफी मागनी पड़ती है या ब लेकिन WHO जैसी global organizations भी ये करने पर मजबूर है हाल ही में WHO के एक official और हॉंग कॉंग reporter के बीच में बातचीत internet पर वाइरल होगी इस जूम interview में जब WHO official से पूछा गया क्या WHO ताइवान की membership accept करेगा तो पहले उस official ने इस तरह नाटक किया कि उसे कुछ सुनाई नहीं दिया फिर जब reporter ने सवाल फिर से पूछा तो उनों से आगे बढ़ने के लिए कहा reporter ने फिर ताइवान पर सवाल पूछा तो उस official ने जूम मीटिंग ही छोड़ दी और जब वो मीटिंग करग वापस आये तो ऐसे दिखाने लगे जैसे ये सब किसी technical error से हुआ है बात यहीं नहीं जा रही है कि ताइवान जैसा कोई देश exist करता है तो चीन ने किस कदर अपना खौफ दुनिया में बनाया हुआ है चीन के इसी रवाइए की वज़े से ताइवान के साथ बातचीत करना काफी पेजीदा होता है जैसे अगर आधिकारिक तो पर देखा जाए तो भारत ताइ ताइवान को एक देश नहीं मानता इसलिए वह वहाँ पर MBC नहीं बना सकता लेकिन हमें ताइवान से वेपार भी करना है क्योंकि ताइवान इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा सेमी कंड़क्टर चिप बनाता है जापके और हमारे गैजेट्स में डलती है इसलिए भारत ने इंडिया ताइवान असोशेशन नाम से एक ओफिस वहाँ बनाया हुआ है यही हाल वाकी दिशोग अभी है ओलम्पिक में भी ताइवान के एथलीट ताइवान के जंडे के नीचे नहीं बलकि चैनीज ताइवान क्या चाहता है क्या उन्हें आजादी चाहिए य उन्हें सतंत्र होने की मांग करके चीन को उस्सा नहीं दिलाना चाहिए पर ना हो सकता है चीन अटेक कर दे और जो दिकार उनके पास अभी है वो ना रहें ताइवान के कहानी काफि दुखद है पुरी दुनिया चीन को एक दूसरे देश को बुली करने का तमाशा देख र भारत को इस विशे में क्या करना चाहिए आपकी क्या सोच है हमें कॉमेंट बक्स में जरू लिखना वीडियो पसंद आये तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब भी कर ही देना